नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव और अगले साल लोकसभा चुनाव से पहले केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने बड़ा बयान दिया है। गडकरी का कहना है, इस बार लोकसभा चुनावों में वो पोस्टर बैनर नहीं लगवाएंगे, नहीं चाय पानी पिलवाएंगे। उन्होंने आगे कहा, जिसको वोट देना है वो खुद आकर देगा, जिसको नहीं देना है वो नहीं देगा। गडकरी ने शुक्रवार को महाराष्ट्र के वाशिम में तीन राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं के उद्घाटन के दौरान ये बात कही। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता नितिन गडकरी का कहना है, मैं चुनावों में रिश्वत नहीं लेता हूं, न किसी को ऐसा करने की अनुमति दूंगा, लेकिन मुझे विश्वास है कि मैं ईमानदारी से आप सभी की सेवा कर सकूंगा। नितिन गडकरी चुनावों में प्रलोभन को लेकर पहले ही कुछ इस तरह के बयान दे चुके हैं। चौबीस जुलाई को गडकरी महाराष्ट्र राज्य शिक्षक परिषद के कार्यक्रम में शामिल हुए थे। यहाँ वह चुनाव जीतने के तरीके बता रहे थे। गडकरी ने कहा कि चुनाव प्रलोभन से नहीं बल्कि लोगों के दिलों में विश्वास और प्यार पैदा करके जीता जाता है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि वोटर बहुत होशियार होता है, वो खाता सबका है लेकिन वोट उसी को देता है जिसे उसे देना होता है। गडकरी ने बताया कि उन्होंने एक बार लोगों के बीच एक एक किलो मटन बांटा था, फिर भी चुनाव हार गए थे क्योंकि आज का वोटर बहुत जागरूक है। गडकरी ने कहा कि चुनाव के दौरान प्रचार के लिए बड़े-बड़े होर्डिंग लगाए जाते हैं, कई लोग वोटरों को पैसा खिलाते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि इलेक्शन केवल लोगों के बीच विश्वास पैदा कर जीते जाते हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।